नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel chikitsa tatwavigyan में। दोस्तों, यदि किसी को चक्कर आ रहा हो तो उसका तीन प्रयोग मैं आज बताने जा रही हूँ। बहुत ही आसान, बहुत ही सरल उपाय है, वो भी घरेलू उपाय है। आप इन तीनों में से किसी एक प्रयोग का उपाय करके चक्कर आने जैसी बीमारियों से दूर हो सकते हैं। वह पहला प्रयोग है 10 से 50 मिलीलीटर अदरक एवं तुलसी के 5 मिलीलीटर रस को शहद में लेने से अथवा सौंफ तथा मिश्री को बराबर मात्रा में लेकर चूर्ण बनाकर दो से पाँच ग्राम की मात्रा में सुबह शाम लेने से चक्कर आने जैसी बीमारियों से लाभ मिलता है। दूसरा प्रयोग है छः ग्राम धनिया एवं छः ग्राम आंवले को अध कुटा पीसकर, मतलब आधा कुटा रे आधा नहीं, रात्रि को पानी में भिगोकर सुबह छानकर उसमें मिश्री मिलाकर पीने से बहुत लाभ मिलता है। तीसरा प्रयोग है रात्रि को 11 से 21 बादाम पानी में भिगो दें, सुबह में बादाम का छिलका निकालकर बादाम को पीसकर अर्थात ग्राइंड करके उसमें तीन छोटी इलायची, तीन काली मिर्च डालकर दूध के साथ उबालकर ठंडा करके आठ से दस दिन पीना चाहिए। डायबिटीज़ हो तो मिश्री ना डालें। बादाम को जितना ज़्यादा पीसेंगे उतनी ज़्यादा गुणकारी होगी। तो दोस्तों, आपको हमारे वीडियो कैसे लगे? वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक करें, शेयर करें। यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप उसे कमेंट द्वारा ज़रूर पूछें, मैं जल्द ही रिप्लाई करने की कोशिश करूंगी। धन्यवाद।